आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे renewable and non renewable sources of energy. देखो, हमारे नेचर में बहुत सारे टाइप्स के energy सोर्सेज होते हैं। कुछ energy सोर्सेज ऐसे होते हैं जिनका हम अनलिमिटेड यूज़ कर सकते हैं और कुछ energy सोर्सेज ऐसे होते हैं जिनका हम लिमिटेड टाइम तक ही यूज़ कर सकते हैं, उसके बाद हम उन्हें यूज़ नहीं कर सकते। तो इस बेसिस पे energy सोर्सेज को दो कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, renewable energy sources and non renewable energy sources. First हम पढ़ेंगे renewable sources of energy. Renewable sources of energy वो होते हैं जिनको हम अनलिमिटेड यूज कर सकते हैं और जो हमारे नेचर में अनलिमिटेड अमाउंट में प्रेजेंट हैं, ठीक है। और जो इनका डेवलपमेंट होती है बहुत ही शॉर्ट टाइम में हो जाती है, मतलब इनको एक टाइम यूज करो ये फिर से अवेलेबल हो जाते हैं हमारे लिए और हम इनका फिर से यूज कर सकते हैं। इसके एग्जाम्पल हैं solar energy, ocean energy, hydro energy, wind energy, biomass energy etcetera. Renewable sources of energy में फर्स्ट हम पढ़ेंगे सोलर energy. सोलर energy हमें सन से मिलती है हीट एंड लाइट की फॉर्म में। देखो, सभी ने सोलर प्लेट्स देखी हैं, ठीक है। सोलर प्लेट्स पे सोलर सेल्स लगे होते हैं। जब सनलाइट इन सोलर प्लेट्स पर पड़ती है तो सोलर सेल सोलर energy को इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट कर देते हैं और इस इलेक्ट्रिसिटी को हम सभी घरों में यूज करते हैं और जितने भी पब्लिक प्लेस हैं उस पर भी सोलर energy यूज की जाती है। Second renewable sources of energy में आता है बायोमास energy. देखो, जो बायोमास है वो लिविंग मैटर होता है या फिर लिविंग मैटर का रेजिड्यू होता है। इनके यूज से energy का प्रोडक्शन किया जाता है। बायोमास में क्या क्या इंक्लूड होता है? इसमें इंक्लूड होता है agriculture and forest residue, carbonaceous waste. Carbonaceous waste में आता है सीवेज, गार्बेज, ठीक है। इसके अलावा इंडस्ट्रीज से जो भी बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक वेस्ट निकलता है वो भी बायोमास में ही आता है, ठीक है। इन सभी का यूज करके भी energy का प्रोडक्शन होता है और जो इन सभी से energy प्रोड्यूस होती है उसे बोलते हैं biomass energy. Third renewable source of energy में आता है हाइड्रो energy. हाइड्रो energy से हमें समझ में आ रहा है कि जो energy वाटर से प्रोड्यूस की गई है उसे बोलते हैं हाइड्रो energy. देखो, बहुत बड़े बड़े डैम होते हैं, मतलब बहुत ऊंचे डैम होते हैं जहां पर पानी को स्टोर किया जाता है, ठीक है। और इन डैम्स के नीचे टरबाइन लगे होते हैं। जब एक हाइट से, ठीक है, जब हाइट से, काफी हाइट से वाटर को फोर्स के साथ इन टरबाइन के ऊपर गिराया जाता है तब टरबाइन के ब्लेड्स बहुत स्पीड के साथ घूमने लगते हैं और जब टरबाइन के ब्लेड काफी स्पीड के साथ घूमते हैं तो इलेक्ट्रिक करंट जनरेट होता है। देखो, अभी हमने renewable सोर्सेज ऑफ energy पढ़ा, अब हम पढ़ेंगे non renewable sources of energy. Non renewable sources of energy वो होते हैं जिनका अगर हम ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करेंगे तो एक टाइम ऐसा आएगा कि वो हमारे नेचर से ख़त्म हो जाएंगे, ठीक है।
अगर ये एक बार नेचर से ख़त्म हो गए तो हम इनको फिर से यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि इन्हें बनने में लाखों साल लग जाते हैं। Non renewable sources of energy के एग्जाम्पल हैं coal, petroleum, natural gas etcetera. Non renewable sources of energy में फर्स्ट हम पढ़ेंगे कोल के बारे में। देखो, कोल को पहले स्टीम इंजन में यूज़ किया जाता था, ठीक है, स्टीम इंजन चलाने के लिए यूज़ किया जाता था कोल को। कोल का यूज़ पहले किया जाता था घरों में खाना बनाने के लिए। आज के टाइम में कोल का यूज़ फैक्ट्रीज में किया जाता है, साथ के साथ इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करने के लिए भी कोल का यूज़ किया जाता है। अब कोल बनता कैसे है? अब देखो, कोई नेचुरल डिजास्टर आया, लाइक अर्थक्वेक आया, या फिर किसी ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से वहाँ के आसपास के पेड़ पौधे टूट कर जब मिट्टी के अंदर चले जाते हैं, मतलब जब अर्थ के अंदर चले जाते हैं, अर्थ के अंदर बरीड हो जाते हैं, तो क्या होता है? अर्थ के अंदर का टेम्परेचर हाई होता है और अर्थ के अंदर का प्रेशर हाई होता है। इस high temperature and high pressure की वजह से जो प्लांट्स हैं वो कोल में कन्वर्ट हो जाते हैं और इस पूरी प्रोसेस में लाखों साल लगते हैं। इसलिए जो कोल है वो non renewable sources of energy की कैटेगरी में आता है। नॉन renewable सोर्सेज में सेकंड है पेट्रोलियम। देखो, पेट्रोलियम को बनने में भी लाखों साल लग जाते हैं। होता क्या है, जो सी वाटर है, सी वाटर के अंदर एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म होते हैं। जब ये एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म अर्थ के अंदर दब जाते हैं, देखो सी के अंदर भी जो डीप बॉटम है वहां पर भी अर्थ ही होती है, ठीक है। तो जब ये एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म मर जाते हैं तो उसके बाद अर्थ के अंदर दब जाते हैं और अर्थ के अंदर टेम्परेचर कैसा है, हाई है, और प्रेशर कैसा है, वो भी हाई है, ठीक है। तो इस high temperature and high pressure की वजह से जो ये ऑर्गेनिज्म है ये पेट्रोलियम में कन्वर्ट हो जाते हैं। अब पेट्रोलियम का जो यूज़ है, पेट्रोलियम के अंदर आते हैं लाइक पेट्रोल, डीजल, इनका यूज़ व्हीकल्स में किया जाता है एज ए फ्यूल, इनको इंडस्ट्रीज में भी यूज़ किया जाता है। Third non renewable energy source है नेचुरल गैस। देखो, जो नेचुरल गैस है वो फॉसिल फ्यूल होता है और ये बहुत सारी गैसेस का मिक्सचर होता है। इन गैसेस में आता है methane, nitrogen, carbon dioxide, helium और हाइड्रोजन सल्फाइड। देखो, जिस तरह से पेट्रोलियम और कोल को बनने में लाखों साल लगते हैं, उसी तरह से नेचुरल गैस को बनने में भी लाखों साल लग जाते हैं। और जो सेम प्रोसेस होती है पेट्रोलियम एंड कोल को बनने की, वही सेम प्रोसेस होती है नेचुरल गैस की फॉर्मेशन की भी। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे यूजेज ऑफ नेचुरल गैस। देखो, जो सीएनजी है यानी कि कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, ये नेचुरल गैस ही होती है, इसको एज ए फ्यूल व्हीकल्स में यूज किया जाता है। ये इको फ्रेंडली होती है, इससे बहुत ही कम पॉल्यूशन होता है। सेकेंड यूज है नेचुरल गैस का कि इसका यूज फर्टिलाइजर्स एंड केमिकल्स की फॉर्मेशन में होता है, ठीक है। थर्ड यूज है नेचुरल गैस का कि इसका यूज इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन में किया जाता है, इसका यूज हीटिंग में किया जाता है एंड इसका यूज कुकिंग में भी किया जाता है। तो आज की वीडियो में हमने पढ़ा renewable and non renewable energy sources.